मंचासीन विद्वद्गण तथा आप सभी सुंदर साथ के चरणों में मेरा Pranam Ji. हमने बहुत सारे अलग अलग विषयों पे आज चर्चा सुनी। ये श्रृंगार ग्रंथ की वो चौपाई है जहाँ पे श्री राज जी हक महबूब हम रूहों को जवाब दे रहे हैं और इस प्रकरण में कहा गया है, शाबाश तुम्हारे अरवाहों को, शाबाश हेड़े सखत, शाबाश तुम्हारी बेसकी, शाबाश तुम्हारी निस्बत। श्रृंगार ग्रंथ के इस प्रकरण में अक्षराती धामधनी हम सभी सुंदर साथ को क्या कह रहे हैं कि शाबाश तुम्हारी अरवाहों को, अर्थात परमधाम के अंदर जो इश्क रब्द का अनादिकाल से प्रक्रिया चली आ रही थी और ये हम जान नहीं पाए थे कि किसका इश्क सबसे बड़ा है और उसी को जानने के लिए हमें इस माया के ब्रह्मांड में आना पड़ा। अब सुंदर साथ जी, हम सोचते हैं कि एक विद्यार्थी हो और वो अपना किताब लेके स्कूल जाना भूल जाए और ये कहे, जब टीचर पूछेंगे कि तुम्हारे पास पढ़ने के लिए क्यों नहीं है, तो सब हंसने लगेंगे कि तुम एक विद्यार्थी होकर अपने पुस्तक को भूल जाते हो। यहाँ पे स्थिति हमारी वैसे ही है। तभी राज्य बहुत ही प्रेम भरे हुए शब्दों में शाबाश तुम्हारी अरवाहों को, अर्थात तुम वो ब्रह्म सृष्टि हो जो परमधाम में अष्टप्रहर धनी के प्रेम में डूबी हुई थी और तुमने ये दावा किया था कि सोबेर देखो आजमाए के तो भी ना भूले हम। हमने इस प्रकार की दावा की थी अपने धनी के साथ कि धाम धनी कि माया में जाने के बाद अगर हम हमें आप सौ बार भी आजमा के देखेंगे तो भी हम आपको नहीं भूलेंगे। वाणी में कहा गया है, कहा उतरते हक ने अलस तो बेरकुम। फिर रूहों की तरफ से क्या कहा गया, फिर कहा अरवाहों ने वले ना भूले हम, कि निश्चित रूप से ही आप हमारे खसम हो और कैसे भी स्थिति में आप आपको हम नहीं भूलेंगे। इस प्रकार के दावे के साथ वायदे करने वाली हम ब्रह्म सृष्टियां आज Tartam-Vani के प्रकाश में भी हमारी स्थिति कैसी है हम स्वयं जान सकते हैं। ये वाणी की मीठी और ऐसे व्यंग्यात्मक शैली हो शैली है जिससे हम ये समझ सकते हैं कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। सुनने पर हमारे दिल में भी हमें पता चल जाता है कि राज्य हमें किस प्रकार से उल्हाने के वचनों से समझा रहे हैं। और प्रेम की बड़ी बड़ी बातें जो हम करते थे उस पे अमल आने के लिए कह रहे हैं। लेकिन आज हम जिस स्थिति में अपने इश्क को खो के बैठे हैं, हमें कहने की कोई आवश्यकता नहीं है। हम स्वयं जानते हैं कि हम धामधनी के इश्क से, उनके प्रेम से कितना दूर है अभी। क्योंकि ये जो वाणी मिली है हमें, वाणी के द्वारा सिंगार और सागर के वाणी में अक्षरातीत धामधनी ने अपने नख से सिख तक का जो सिंगार है वो भी वर्णन किया, ताकि हमारे हृदय को चोट लगे और हम ये समझ सके कि हम कहाँ रहने वाली ब्रह्म सृष्टियां हैं और हमारी गरिमा क्या है और हमारा कर्तव्य क्या है और किस प्रकार से किस प्रकार से Tartam-Vani के राह पे चलकर इन वाणी के वचनों को आत्मसात करके हमें अपने धामधनी को प्राप्त करना है, उनके प्रेम में डूबना है। तभी तो उन्होंने कहा कि शाबाश तुम्हारे अरवाहों को, शाबाश हेड़े सखर, कि मैं तुम्हें इस बात पे शाबाशी देता हूँ कि तुम्हारे हृदय को कठोर करने के लिए। जिस प्रकार से हम पत्थर के ऊपर चाहे जितना भी पानी डालें वो पत्थर पत्थर ही रहेगा, उसी प्रकार से ब्रह्मवाणी की ये जो अमृत रस धारा है इसको हम सुनते भी है, पढ़ते भी है, मनन करने के प्रयत्न भी करते हैं। लेकिन इससे पहले भी हमने सुना कि जब तक हम उसको चरितार्थ नहीं करते हैं वो सब क्या हो जाएगा, व्यर्थ हो जाएगा। तभी धनी ने हमें उल्हाने के रूप में कहा कि तुम्हारे वो सख्त हृदय को मैं शाबाशी देता हूँ कि जिस हृदय में मेरे मेरे लिए तुम्हारे अंदर प्रेम उत्पन्न होना चाहिए, उसी हृदय में तुमने ज्ञान के शुष्कता से मुझसे दूर होने की क्या की है, प्रयास की है। और शाबाश तुम्हारी बेशकी कि ये जो संशय रहित Tartam-Vani का ज्ञान तुम्हें मिला है उस पे भी मैं तुम्हें शाबाशी देता हूँ। कहने का भाव क्या है, दुनिया के अंदर इस Tartam-Vani का कोई प्रकाश नहीं है।
किंतु हम प्रत्येक सुंदर साथ जानते हैं कि धनी के अंदर का जितना भी गुण है, धनी ने अपने हृदय के जितने भी इश्क है, वो सब इस वाणी में खोल के रख दिया है। अब हम वो संशय रहित ज्ञान को प्राप्त करते हुए भी यदि हम अंधकार में भटकेंगे तो राज्य हमें इसी प्रकार से कहेंगे। और अंत में कहा कि शाबाश तुम्हारी निस्बत, तुम्हारे साथ मेरा जो अनादि काल से अनंत तक रहने वाली जो निस्बत है, अर्थात मूल का संबंध है, उसको भूल के तूने क्या किया? तुम सभी आत्माओं ने इस संसार में आके क्या किया? अलग अलग कुटुंबे कबीले माया में ही हमने सब कुछ अपने आप को समर्पित कर दिया। करना तो ये चाहिए था कि धाम धनी की पहचान करके उनकी शोभा में, उनके इश्क में हम अपने आप को नक्श से सीख तक समर्पित कर दे, लेकिन हमने दुनिया के संबंध में ही अपने आप को समर्पण कर दिया। इसीलिए इंद्रावती जी की आत्मा कलश की वाणी में कहती है, धिक धिक पड़ो मेरी पांचों इंद्री, धिक धिक पड़ो मेरी देह, श्री श्याम सुंदर वर छोड़ के संसार से कियो स्नेह। तो सुंदर साथ जी, ये श्रृंगार की वाणी जो प्रेमास्पद होते हुए भी, जो हम आत्माओं के मासुक होते हुए भी, उन्होंने स्वयं को आशिक मानकर हम आत्माओं को जो जवाब दिया है, ये सोचने वाली बात है कि वर्तमान समय में हमें करना क्या चाहिए और क्या हम कर रहे हैं और हमारे साथ क्या हो रहा है। तो सुंदर साथ जी, वाणी के इन शब्दों को हम मंथन करें और इन शब्दों को हम आत्मसात करके, जो हम कहते हैं ना, ए सुख देव ब्रह्म सृष्टि को तोमे अंगनानार, इस सुख को हम खुद भी रसपान करें। और जो हमने ये दावा किया है कि इस अखंड वाणी से हमें इस चौदह लोक के ब्रह्मांड को अखंड का मुक्ति देना है, हम उस दावे को भी पूरा करें।